डियर स्टूडेंट, इस लेक्चर में हम लोग देखेंगे Thevenin theorem. Thevenin theorem देखेंगे, इसका स्टेटमेंट क्या होता है। इसके पहले हमने सुपरपोजिशन थ्योरम देख लिया है, उसके पे आधारित कुछ क्वेश्चन भी हमने कर लिए हैं। और इस इस लेक्चर में हम देखेंगे Thevenin theorem क्या होती है। जैसे आप किरचॉफ वोल्टेज लॉ लगा के किसी सर्किट में करंट का मान ज्ञात कर लेते हैं, केसीएल लगा के ज्ञात कर लेते हैं, सुपरपोजिशन थ्योरम लगा के अपने किसी भी सर्किट में करंट का मान निकाल लिया। उसी तरीके से अब हम लोग पढ़ेंगे Thevenin theorem और Thevenin theorem के प्रयोग से हम क्या करेंगे, क्या करना है हमें, किसी भी लोड में किसी भी रेजिस्टेंस में करंट का मान निकालना है। तो सबसे पहले एग्जाम में जो आपसे पूछा जाता है इसका स्टेटमेंट लिखिएगा। ये पहला स्टेटमेंट क्या होता है, इस प्रमेय के अनुसार यदि ये थ्यूनिन एक, एक वैज्ञानिक थे, उनके क्या कहा कि इस प्रमेय के अनुसार यदि किसी जटिल परिपथ में यदि किसी जटिल परिपथ में कई स्रोत तथा प्रतिरोध लगे हों तो इस परिपथ को किसी दिए गए टर्मिनल के मध्य एक ऐसे तुल्य परिपथ में बदला जा सकता है जिसमें केवल थेवेनिन वोल्टेज VTH तथा प्रतिरोध RTH व RL श्रेणी क्रम में जुड़ा हो जुड़ा होगा। लिख लीजिए, जुड़ा होगा। ये इनका स्टेटमेंट था। और सर्किट क्या है, सर्किट देखिए, अगर हम देखें सर्किट इसे देखिए हमने क्या किया है, बस इसमें एक VTH voltage लगाया है, उसके श्रेणी क्रम में एक वोल्टेज देखिए आर टी एक रेजिस्टेंस RTH जोड़ा हमने, उसके श्रेणी क्रम में RL जोड़ा, और चूंकि ये RTH और RL दोनों श्रेणी क्रम में है तो प्रतिरोध हो जाएगा, तो आई बराबर V T H upon R T H plus R L कर देते हैं। ये इनका स्टेटमेंट था। इस स्टेटमेंट को थोड़ा आप याद कर लेंगे, याद भी नहीं करना, समझ लेंगे तो आपको याद कर लेना है। इसके बाद इनके इनके सर्किट से यानी इनके नियम से थियरी से अगर कोई सर्किट सॉल्व करना हो तो हम पहले कुछ पॉइंट कुछ स्टेप आपको हम बता रहे हैं, उन स्टेप्स को आप ध्यान रखेंगे, केयरफुली रीड करेंगे। देखिए हम पहला स्टेप आपको दिखाते हैं। इसमें स्टेप नंबर वन है, देखिए आपको सामने है कि थेवेनिन प्रमेय से सर्किट को सॉल्व करने के स्टेप। तो पहला स्टेप इनमें हम क्या करेंगे, देखिए पहला स्टेप ये होता है कि जिस परिपथ में सॉरी जिस रेजिस्टेंस में करंट निकालनी हो उस रेजिस्टेंस को पहले क्या करिए आप सर्किट से हटा दीजिए। सर्किट से क्या करिए, हटा दीजिए, और जो रेजिस्टेंस जिसमें करंट निकालनी रहती है उस रेजिस्टेंस को हम यहाँ पे नाम क्या कहते हैं, उसको हम लोग लोड रेजिस्टेंस कहते हैं। ठीक है, जिस यानी कि जिस सर्किट के में सर्किट में जो जिस प्रतिरोध में धारा निकालनी है, सबसे पहले आप क्या करिए उस रेजिस्टेंस को ही सर्किट से हटा दीजिए। हटा देंगे, फिर क्या करना है आपको, हटा देने के बाद फिर क्या करना है आपको, लोड टर्मिनल के अक्रॉस ओपन सर्किट वोल्टेज प्राप्त कीजिए, जिसे हम VOC कहेंगे, ओपन सर्किट वोल्टेज कहेंगे या इसे VTH कहेंगे। जैसे सर्किट देखिए, जैसे मानिए कि ये हम लगा दिए हैं बैटरी, ये बी वोल्ट की बैटरी हम लगा दिए, यहाँ पे हमें लगाना है रजिस्टेंस आर वन लगा हुआ है, यहाँ पे मान लीजिए ये भी एक रजिस्टेंस are to लगा हुआ है, मान लीजिए यहाँ पे एक रजिस्टेंस लगा हुआ है, मान लीजिए ये आर थ्री ओम का रजिस्टेंस है। आपको क्या कह रहा है थ्योरेम प्रमेय से मैंने पूछ दिया कि आप बताइए कि इस आर थ्री में कितना रजिस्टेंस, कितनी करंट आएगी। तो सबसे पहले क्या करना है आपको, कुछ नहीं करना है, इसको ओपन कर देंगे, है ना, यही तो कह रहा है। तो जब इसको आप ओपन कर देंगे तो क्या होगा बताइए, जब इस सर्किट पूरी ओपन कर देंगे, सर्किट पूरी खुल गई, तो इसमें करंट का मान कितना होगा, जीरो हो जाएगा। इस तरीके से इसका तुल्य प्रतिरोध भी आप फाइंड नहीं कर पाएंगे, कुछ नहीं ना। तो ये सर्किट पे क्या करेंगे, थेवेनिन प्रमेय अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। लेकिन अगर तो देखिए सर्किट को थोड़ा सा इस तरीके से मॉडिफाई कर दें, हम बी वोल्ट की बैटरी लगा दें, यहाँ पे हम लोग मान लीजिए दस ओम का रजिस्टेंस लगा दिए, मान लीजिए यहाँ पे हमने पाँच ओम का रजिस्टेंस लगा दिया, इस तरीके से सर्किट बना करके हमने कर दिया, और इस तरीके से हमने यहाँ पे एक रजिस्टेंस लगा दिया छः ओम का। अब देखिए क्या कह पूछ दिया, मान लीजिए आपसे पूछ दिया कि पाँच ओम में कितनी करंट आ रही निकालना है, तो सबसे पहला स्टेप क्या करना है आपको, इसको सबसे पहले ओपन कर देना है। सबसे पहले इसको आप ओपन कर दीजिए। जब इसी रजिस्टर जिसमें करंट निकाल, इसको हम लोड रेजिस्टेंस कहते हैं, आप फाइव कहेंगे, इसको हम लोड रेजिस्टेंस मान लेंगे इसमें। इसके बाद ये ओपन कर लिए, सर्किट इस तरीके देखिए तैयार हो जाएगी आपकी। ये दस ओम हो गई, ये इसको आपने ओपन कर दिया, ये आपका छः ओम हो गया। और यहाँ पे ये आपका लगा था कितना, पाँच ओम, इसको ओपन कर देंगे। अभी क्या करेंगे, ओपन करने के बाद ये पता करेंगे ये, ये वोल्टेज यहाँ पे आएगा, यहाँ पे वोल्टेज यानी ये और इस पॉइंट के बीच में वोल्टेज कितना मिलेगा, यही जो वोल्टेज होता है इसको हम वी ओ सी कहते हैं, ओपन सर्किट वोल्टेज। ओपन है ना ये, इसको ओपन सर्किट वोल्टेज या इसी को क्या करते हैं हम लोग, वी टी एच कहते हैं। अब ये वी टी एच निकालने के लिए ना आप के बी एल अप्लाई कर लीजिए, के बी एल अप्लाई कर लीजिए, के सी एल अप्लाई कर लीजिए। अभी आपको बताएं सुपर पोजिशन थियरम भी हम आपको बता चुके हैं, उसको अप्लाई कर दीजिए। किसी भी तरीके से आप यहाँ का वोल्टेज निकाल लीजिए, कितना वोल्टेज यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है, ये होता है पहला। दूसरा पॉइंट हो गया। अगला पॉइंट क्या कहता है कि लोड टर्मिनल के अक्रॉस तुल्य प्रतिरोध निकालने के निकालिए, जिसे हम आर टी एच कहते हैं। आपने इसको ओपन कर दिया, आप इधर से क्या तुल्य प्रतिरोध निकालिए कि तुल्य यानी यहाँ अगर पॉइंट ए या बी, तो ये आर ए बी का तुल्य प्रतिरोध कितना होगा निकालिए। तुल्य प्रतिरोध देखिए दस ओम छः ओम, इधर से इधर से निकालना आपको दस ओम है ये, ऐसा इसको वोल्टेज को क्या कर देंगे हम लोग, शॉर्ट कर देते हैं, तो दस वोल्ट और छः वोल्ट तो पैरेलल में है, तुल्य प्रतिरोध निकाल लीजिए। तो क्या करना देखिए, लोड टर्मिनल की अक्रॉस तुल्य प्रतिरोध निकालिए, जिसे हम क्या कहेंगे, जिसे हम आर टी एच कहेंगे। क्या कहेंगे, R T H, Thevenin resistance कहेंगे। इसके बाद तो कुछ पॉइंट इसमें देखिए ध्यान रखना कि आर टी एच प्राप्त करते समय यानी आर टी एच को निकालते समय वोल्टेज सोर्स को उसके यांत्रिक प्रतिरोध से रिप्लेस कर दीजिए, यानी जो बैटरी लगी है उस बैटरी को हटा दीजिए। अगर बैटरी कुछ रेजिस्टेंस दिया हुआ तो रेजिस्टेंस को जोड़ दीजिए, हटा दीजिए, और करंट स्रोत को ओपन कर दीजिए। और धारा स्रोत लगा हुआ है तो उसको क्या करिए, पूरा ओपन करके हटा दीजिए।
फिर ये तीन पॉइंट हो गया। चौथा पॉइंट है कि आरटीएच को आरएल के साथ जोड़िए। आरटीएच जो आपने निकाला हुआ उसके आरएल जो आपका लोड रेजिस्टेंस जो आप जिसमें करंट निकालनी थी उसके श्रेणी क्रम में जोड़ के वोल्टेज जोड़ दीजिए इस तरीके से। इसको हम लोग बोलेंगे थ्यूनिन इक्विवेलेंट सर्किट बोलेंगे। अब आई का मान निकालिए, I upon V T H upon R T H होता है। इस तरीके से इनके प्रमेय से हम लोग के सर्किट को सॉल्व करने के लिए ना, अगर यह तीन स्टेप को क्रम से अप्लाई कर देंगे तो आप आसानी से क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं करंट का मान उस रेजिस्टेंस में। तो चलिए इसी बेस में कोई क्वेश्चन कर लेते हैं दो ठो। देखिए देखिए आपके सामने एक क्वेश्चन है ये, इसके सामने आपके सामने एक क्वेश्चन दिया गया है। ये देखिए 120 वोल्ट की बैटरी लगी है, 40 ओम का रेजिस्टेंस, 60 ओम का रेजिस्टेंस, 20 ओम का रेजिस्टेंस, 10 ओम का रेजिस्टेंस, इस तरीके सर्किट आपको दी है। आपको पूछा क्या जा रहा है कि इस 10 ओम में कितनी करंट आ रही है, आपसे पूछा जा रहा है इस 10 ओम में करंट कितनी आ रही है, इसमें आई टेन का मान निकालना है। अब देखिए यही तो 10 ओम में करंट निकालने, जिस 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 रजिस्टेंस में करंट निकालने उसी रजिस्टेंस को हम लोग क्या कहते हैं, लोड रेजिस्टेंस कहते हैं। तो आपका आर एल दस ओम हो गया। ठीक है, सबसे पहला स्टेप क्या होता है आपका, सबसे पहला स्टेप आप क्या करते हैं कि जिस इस इस दस ओम को क्या कर देंगे, हटा देंगे। देखिए दस ओम को हमने हटा दिया, दस ओम को हटा दिया तो ये खुल गया इस तरीके से ओपन। इसको करने के बाद क्या करना है आपको, इसके बाद क्या करना है आपको, वोल्टेज, यानी अब ए और बी के बीच में वोल्टेज कितना होगा इसको निकालना है। अब देखिए अब इधर से इधर से अब आप वोल्टेज डिवाइडर रूल आपको बताए थे हम, तो उसको देखिए उसको भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। देखिए 120 वोल्ट है यहाँ पे लगा है, अब ये पता करें 120 वोल्ट बचा है तो यहाँ पे कितना कितना बटेगा। आप देखिए क्या इसमें करंट होगी, तो करंट जो इस 120 वोल्ट की बैटरी जो करंट इधर आएगी, इधर आने के बाद इधर करंट ऐसे घूम के चले, इधर करंट जाएगी नहीं क्योंकि सर्किट खुली हुई है, खुली सर्किट इसमें करंट कहाँ जाएगी, तो सर इसमें करंट जीरो होगी। तो वही लिखा गया है कि साठ ओम में धारा कितनी है, जीरो है। जब साठ ओम में धारा है ही नहीं तो ये कुछ वोल्टेज ड्रॉप करेगा, आई है ही नहीं तो कुछ वोल्टेज ड्रॉप ही नहीं करेगा। तो यानी ए बी के जितना वोल्टेज मिलेगा, क्योंकि देखिए ये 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 बीस ओम और ये ए बी पॉइंट, यानी यहाँ का ये इसके का जो वोल्टेज क्या होगा, पैरेलल में जुड़े हैं दोनों, सेम होगा। तो वही कह रहे हैं कि वी ए बी जो है बी सी डी के बराबर है, यानी ए बी के बीच का जो वोल्टेज है वही क्या होगा, सी डी के बीच का वोल्टेज है। यानी यहाँ पे सी डी के इस बीस ओम के करा जितना वोल्टेज मिलेगा वही वोल्टेज क्या होगा, बी के बराबर होगा, क्योंकि पैरेलल में और पैरेलल में वोल्टेज सेम होता है। तो हमने लिखा है कि स्टेप नंबर टू में हम क्या वोल्टेज निकाल ले रहे हैं, तो वी ए बी बराबर लिखिए B C D, B C D. तो हम पहले बी ए बी को निकालने से पहले बी सी डी निकाले, वही तो बी बी ए बी होगा। हम वोल्टेज डिवाइडर रूल से निकाल लेते हैं। तो वोल्टेज डिवाइडर रूल से बीस ओम के क्रॉस वोल्टेज कितना है भैया, बी सी है, बी सी डी है। तो बताइए क्या होता है voltage divider rule, B C D बराबर तो क्या लिखते हैं, टोटल वोल्टेज, टोटल वोल्टेज लिखना है, गुणे करना रहता है, जिस रेजिस्टेंस के क्रॉस वोल्टेज निकालना वही रेजिस्टेंस लेते हैं, तो बीस ओम के क्रॉस रेजिस्टेंस निकालना है तो बीस ओम बीस ओम लिखिए बटे दोनों रेजिस्टेंस का योग कर देता है, दे देंगे बीस प्लस चालीस प्लस बीस हो गया, तो कितना आ गया टोटल आपका चालीस वोल्ट। अब इसी को हम बी सी डी को ही क्या है, बी ए बी है, और बी ए बी यही क्या हमारे इसी को हम लोग क्या कहते हैं भाई, देख लीजिए V T V T H कहते हैं, थेवेनिन वोल्टेज कहते हैं। तो ये आपका चालीस वोल्ट हो गया, बी वी टी एच निकाल लिया आपने। फिर दूसरे तीसरे स्टेप में क्या करना रहता है आपको, कुछ नहीं करना है। तीसरे स्टेप में जो बैटरी लगी एक सौ बीस वोल्ट की उसको हटा दीजिए।
उसको देखिए हमने क्या करिए, हटा के साठ कर दिया, सीधे सीधे साठ कर दीजिए, हटा दिए। अब क्या करिए, आर टी एच ने अब तुल प्रतिरोध निकालिए, तो ये बताइए ए और बी के बीच में कुल तुल प्रतिरोध कितना आएगा, इधर से करंट करंट जाएगा तो देखिए आपको साठ ओम, ये बीस ओम पैरेलल में है, तो साठ बीस पैरेलल में है, और फिर इसके बाद ये पैरेलल में इसके सीरीज में हो जाएगा, तो आर ए बी कितना हो गया, साठ प्लस चालीस गुणे बीस बटे चालीस प्लस बीस कितना हो गया आपका, देखिए साठ प्लस चालीस गुणे बीस, इसको सॉल्व करके छोटा करेंगे तो आपको आएगा तिहत्तर दशमलव तीन तीन ओम आएगा। यही आर ए बी तो ही क्या होता है, इसी को हम लोग आर टी एच कहते हैं, तो आर टी एच हो गया seven point three seventy three point three three ohm. ठीक है, इतना करने के बाद क्या करना रहता है, आपको थ्यूनिन तुल्य प्रतिरोध बनाना है, सर्किट बनाना है। तो देखिए हमने सर्किट बनाया है, इसमें वी टी एच होता है, वी टी एच होता है, आर टी एच होता है, आर एल जुड़ा होता है। चलिए दूसरे सर्किट में देखिए वी टी एच कितना आप निकाले हैं, चालीस वोल्ट निकाले, चालीस लगाइए। आर टी एच कितना आप निकाला अभी आपने, तिहत्तर इतना निकाला। आपको कितना किसमें करंट, कितना लोड कितना था आपका, दस ओम था, दस रखिए। आई का मान कितना होता है, वी टी एच बटे हो करते हैं आप लोग, देखिए चालीस बटे तिहत्तर दशमलव तीन तीन प्लस दस करेंगे, दस बटे तिरासी दशमलव तीन बटे भाग कर देंगे अड़तालीस दशमलव इतना। कैलकुलेटर यूज कर लीजिए। देखा ना आपने, हम सर्किट को क्या किया, हमने आसानी से इसको सॉल्व कर लिया। ठीक है, अब इसी तरीके से एक क्वेश्चन और आपको हम देते हैं। देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या है, दूसरा क्वेश्चन ये है देखिए आपके सामने कि इस तरीके सर्किट देख रहे हैं, पंद्रह वोल्ट की बैटरी लगी, दस ओम का रजिस्टेंस, चार ओम का रजिस्टेंस, पाँच ओम का रजिस्टेंस और ये छः ओम का रजिस्टेंस। आपसे इसमें क्या पूछ रहा है, इसमें से आपको पूछ रहा है इस दस इस छः ओम के सॉरी इस चार ओम के रजिस्टेंस में कितनी करंट है, आई फोर निकालना है। तो जिस करंट, जिस रजिस्टेंस में करंट निकालनी है उसी को क्या कहते हैं हम लोग, लोड रजिस्टेंस आर एल कहते हैं। देखिए हमने आर एल लिख लिया। फिर पहला स्टेप, पहला स्टेप क्या करना रहता है, उसको हमने ओपन कर देना रहता है। देखिए हमने उसको सीधे सीधे ओपन कर दिया, बस खोल के हटा दिया, हो गया काम, पहला स्टेप पूरा हो गया। दूसरे स्टेप में क्या करना है हमें, देखिए दूसरे स्टेप में क्या करना है, अब क्या करना है, अब ये ए और बी के बीच में कितना वोल्टेज मिल रहा है, वोल्टेज कितना मिल रहा है उसको देखिए। तो देखिए इधर से इधर से इधर से कोई रजिस्टेंस नहीं लगाया ना, तो बैटरी का देखिए प्लस टर्मिनल हमेशा ध्यान दीजिएगा, बैटरी अगर छः वोल्ट की है तो बैटरी का जो बड़ा वाला प्लेट होता है हमेशा छः वोल्ट पे होता है और निगेटिव वाली प्लेट को हमेशा हम जीरो वोल्ट पे मानते हैं। तो ये वाला पॉइंट छः वोल्ट पे, इसका मतलब इधर कितना वोल्टेज है, यानी ये वाला पॉइंट जुड़ा हुआ है छः वोल्ट, यानी ये छः वोल्ट पे है, इधर वाला पॉइंट जीरो वोल्ट पे है, इधर छः वोल्ट है, यानी इस बैटरी का यहाँ पे कितना वोल्टेज है, छः वोल्ट का है वोल्टेज है। ठीक है, अब इधर से देखिए ये पंद्रह वोल्ट की बैटरी लगी है, तो इस पंद्रह वोल्ट की बैटरी के कारण कितना वोल्टेज यहाँ पे मिलेगा उसको निकालिए। तो चूँकि देखिए इससे करंट जो आएगी ऐसे होके जाएगी, करंट इसमें जाएगी क्योंकि ये खुला हुआ है, तो करंट यहाँ से ऐसे होके जाएगी, ऐसे घूमेगी। तो ये पंद्रह वोल्ट के कारण कितना वोल्टेज यहाँ पे मिलेगा, तो हम वोल्टेज डिवाइडर रूल लगा लेते हैं, क्योंकि ये और ये दोनों देखिए पाँच ओम, दस ओम और पाँच ओम किसमें है, श्रेणी क्रम में है। तो देखिए हम लिखिए बी ए बी यानी कि ए बी और ई के बीच में कितना वोल्टेज है, वी बी ई लिखेंगे बराबर कितना, टोटल वोल्टेज कितना है भाई हमारे पास, पंद्रह वोल्ट लिखिए, गुणा करिए। जिस क, जिस रजिस्टेंस के क्रॉस करंट आपको के क्रॉस आपको वोल्टेज निकालना वही वोल्टेज लेते हैं आप, तो टोटल वोल्टेज गुणे पाँच बटे दोनों का योग कर देंगे, पंद्रह आगे कितना आपका पाँच वोल्ट। मतलब इस छः वोल्ट की बैटरी का इधर इस पॉइंट पे कितना वोल्टेज मिल रहा है, छः वोल्ट। इस पंद्रह वोल्ट की बैटरी का कारण कितना मिल रहा है यहाँ पे, यहाँ पे टोटल मिल रहा है पाँच वोल्ट, यानी इसके क्रॉस वोल्टेज कितना मिल रहा है, पाँच वोल्ट। कितना वोल्टेज मिल रहा है ये, पाँच वोल्ट, यानी पाँच, इसको पाँच वोल्ट, इसको छः वोल्ट। अब बताइए डिफरेंस कितना हुआ, इधर वोल्टेज छः ओम, इधर वोल्टेज कितना, सॉरी इधर का वोल्टेज छः छः वोल्ट, इधर का वोल्टेज चार, पाँच वोल्ट। तो वोल्टेज डिफरेंस कितना, करंट हमेशा वोल्टेज डिफरेंस का प्रभावित होती है ना, तो कितना वोल्टेज डिफरेंस है, पाँच, छः माइनस पाँच, तो आपका वी टी एच कितना हो गया, देखिए छः माइनस पाँच बराबर एक वोल्ट, ठीक है। यानी कि बी सी के बीच में कितना वोल्टेज आपको मिला, एक वोल्ट, एक क्या कहलाता है, वी टी एच कहलाएगा। फिर दूसरे स्टेप में हम क्या करते हैं, दूस-, तीसरा, दूसरा स्टेप हो गया। तीसरे स्टेप में हम क्या करते हैं, हमको होता है तीसरे स्टेप में जो बैटरी लगी उसको शॉर्ट कर दीजिए, अगर उसके पास रजिस्टेंस तो जोड़िए, नहीं है तो उसको कुछ मत करिए। देखिए हमने बैटरी को हटा के सीधे इसको शॉर्ट कर दिया। इसके बाद क्या करते हैं, शॉर्ट करने के बाद तुल्य प्रतिरोध निकालिए, तो आपको बी सी के बीच में तुल्य प्रतिरोध निकालना है। तो देखिए बी सी के बीच में तुल्य प्रतिरोध मतलब ये बी सी सी पॉइंट कहाँ है, बी के बीच में, आप देखिए यानी कि इस बी सी के बीच में तुल्य प्रतिरोध कितना होगा, देखिए दस ओम, दस ओम और पाँच ओम किसमें जुड़े हैं, पैरेलल में है, क्योंकि देखिए ये पॉइंट सी वाला पॉइंट डी से जुड़, ई भी जुड़ा है, यानी यहाँ पे ही तो है सी वाला पॉइंट। तो बी और सी के बीच में कितना, ये दोनों देखिए पाँच दस ओम ये पैरेलल में है, तो आपके यहाँ देखिए दस गुणे पाँच बटे दस प्लस पाँच बराबर दस बटे तीन बराबर तीन दशमलव तीन तीन ओम, यानी इसका जो तुल्य प्रतिरोध आ गया कितना आ गया, बी आर बी सी जो इनके ए बी सी के बीच में तुल्य प्रतिरोध वही क्या होता है आपका हमेशा आर टी एच होता है, उसको पता है। तो आपका आर टी एच कितना आ गया, तीन दशमलव तीन तीन ओम आ गया, ठीक है। अब क्या करना, चौथे स्टेप में सर्किट बनानी रहती है आपको, तो आप सर्किट बनाइए, वी टी एच लिखिए plus minus R T H R L लिखिए। अब देखिए वी टी एच का मान आप कितना निकाले हैं, एक वोल्ट, आपका आर टी एच कितना है, तीन दशमलव तीन ओम, तीन दशमलव तीन ओम लिखिए, आपको लोड कितना है, चार ओम लिखिए। अब दोनों पूरा करंट कितनी हो जाएगी, आई I L बराबर होता है V T H upon R T H plus R L होता है, बराबर हो जाएगा वन अपान तीन दशमलव तीन तीन प्लस चार हो जाएगा। इसको सॉल्व किए तो आपको मिला कितना, zero point one three six ampere. इस तरीके से देखिए दोनों क्वेश्चन को सॉल्व किया हमने किसकी सहायता से, वी टी थ्यूनिन की, थ्यूनिन की सहायता से। तो इसमें देखिए बस आपको प्रॉब्लम कहाँ से क्रिएट हो रही है, थोड़ी सी हो रही होगी वोल्टेज को फाइंड करने में। तो वोल्टेज को फाइंड करने के लिए देखिए आपको क्या करना है, के बी एल लगा दीजिए, चाहे के सी एल लगा दीजिए, चाहे वोल्टेज डिवाइडर रूल लगा करके किसी तरीके से आप उसको निकालने की कोशिश किया करिए, ठीक है। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा, इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, कमेंट कर दें, और यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching this video.